मेरे चैनल्स में आपका स्वागत है। इस चैनल पर हम आपको नवीनतम और रोचक विषयों पर वीडियोस प्रदान करेंगे। हमारे चैनल पर रोचक जानकारी, शिक्षा, मनोरंजन और अन्य विभिन्न विषयों पर वीडियो उपलब्ध हैं। आप हमें सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।
आज हम वीडियो देखेंगे JavaScript Classes क्या होता है और इस्तेमाल क्या किया जाता है।
JavaScript कक्षाएं। JavaScript क्लास सिंटैक्स। क्लास बनाने के लिए कीवर्ड क्लास का उपयोग करें। हमेशा कंस्ट्रक्टर नामक एक विधि जोड़े। उपरोक्त उदाहरण कार नामक एक वर्ग बनाता है। वर्ग में दो प्रारंभिक गुण हैं, नाम और वर्ष। JavaScript क्लास कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। यह JavaScript ऑब्जेक्ट के लिए एक टेम्पलेट है।
कक्षा का उपयोग करना। जब आपके पास एक क्लास हो तो आप ऑब्जेक्ट बनाने के लिए क्लास का उपयोग कर सकते हैं। उपरोक्त उदाहरण दो कार ऑब्जेक्ट बनाने के लिए कार क्लास का उपयोग करता है। जब कोई नया ऑब्जेक्ट बनाया जाता है तो कंस्ट्रक्टर विधि स्वचालित रूप से कॉल की जाती है।
कंस्ट्रक्टर विधि। कंस्ट्रक्टर विधि एक विशेष विधि है। इसका सटीक नाम कंस्ट्रक्टर होना चाहिए। जब कोई नई वस्तु बनाई जाती है तो यह स्वचालित रूप से निष्पादित होती है। इसका उपयोग ऑब्जेक्ट गुणों को प्रारंभ करने के लिए किया जाता है। यदि आप कंस्ट्रक्टर विधि को परिभाषित नहीं करते हैं तो JavaScript एक खाली कंस्ट्रक्टर विधि जोड़ देगा।
कक्षा के तरीके। क्लास विधियां ऑब्जेक्ट विधियों के समान सिंटैक्स के साथ बनाई जाती हैं। क्लास बनाने के लिए कीवर्ड क्लास का उपयोग करें। हमेशा एक कंस्ट्रक्टर विधि जोड़े, फिर कितनी भी विधियां जोड़े।
आज हम वीडियो देखेंगे JavaScript Modules क्या होता है और इस्तेमाल क्या किया जाता है।
मॉड्यूल। JavaScript मॉड्यूल आपको अपने कोड को अलग-अलग फाइलों में विभाजित करने की अनुमति देता है। इससे कोडबेस बनाए रखना आसान हो जाता है। मॉड्यूल को आयात विवरण के साथ बाहरी फाइलों से आयात किया जाता है। मॉड्यूल स्क्रिप्ट टैग में टाइप मॉड्यूल पर भी निर्भर करते हैं।
निर्यात और नामित निर्यात। Functions या वेरिएबल वाले मॉड्यूल को किसी भी बाहरी फाइल में संग्रहित किया जा सकता है। निर्यात दो प्रकार के होते हैं, नामित निर्यात और डिफ़ॉल्ट निर्यात। आइए हम व्यक्ति डॉट जेएस नामक एक फाइल बनाएं और इसे उन चीज़ों से भरें जिन्हें हम निर्यात करना चाहते हैं।
आप नामित निर्यात दो तरीकों से बना सकते हैं, व्यक्तिगत रूप से इनलाइन या नीचे एक साथ सभी।
इनलाइन व्यक्तिगत रूप से और सभी एक साथ नीचे।
डिफ़ॉल्ट निर्यात। आइए message.js नाम से एक और फाइल बनाएं और डिफ़ॉल्ट निर्यात प्रदर्शित करने के लिए इसका उपयोग करें। आप एक फाइल में केवल एक डिफ़ॉल्ट निर्यात कर सकते हैं। उदाहरण।
आयात। आप किसी फाइल में मॉड्यूल को दो तरीकों से आयात कर सकते हैं, इस आधार पर कि उन्हें निर्यात या डिफ़ॉल्ट निर्यात नाम दिया गया है। नामांकित निर्यातों का निर्माण घुंघराले ब्रेसेस का उपयोग करके किया जाता है। डिफ़ॉल्ट निर्यात नहीं है।